हेलो दोस्तों, welcome to SSC Adda, welcome to Adda 24/7। मैं अभिनंदन आप सभी का आपके अपने परिवार अड्डा 24/7 में हार्दिक अभिनंदन करता हूं, हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं एक शानदार सेशन आप लोगों के साथ, जो रहेगा आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही खास SSC CGL स्पेशल सुबह 9 बजे का सेशन, जिसमें हम बहुत सारी बातें करने वाले हैं, जिसमें हम पूरे पैटर्न को समझने वाले हैं कि किस तरह के सवाल आपके एग्जाम में आते हैं और किस तरह के क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे जा रहे हैं। इसी को हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से सीखने वाले हैं। आज एक इवेंट था, अभी आपने देखा होगा आखिरी दहाड़ 9 बजे। इस कारण से मैंने क्लास को थोड़ा सा विलंब कर दिया था, इस कारण से मैंने क्लास को थोड़ा लेट कर दिया था। मैंने कहा चलो पहले आप उस इवेंट को देख लें, समझ लें कि उसमें क्या-क्या है, उसमें क्या-क्या होने वाला है, ताकि आपकी क्लास फिर हम उसी इवेंट के अकॉर्डिंग बहुत सारे बच्चे वहां भी जाएंगे, यहाँ भी आएंगे, तो बच्चे थोड़ा पजल हो जाएंगे कि कैसे करें हम, ठीक है। तो इसलिए मैंने इस क्लास को थोड़ा लेट कर दिया था। तो आज के सेशन की हम शुरुआत करते हैं। बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप सभी चीजों को समझेंगे, समझते हुए आप मेरे साथ चलेंगे कि मैं कहना क्या चाहता हूं और मेरी क्या भावनाएं हैं, और बिल्कुल बेहतरीन तरीके से आप सभी चीजों को सीखेंगे, समझेंगे, देखेंगे। तो सभी साथियों को गुड मॉर्निंग, राधे राधे, राम राम। ध्यान से आप देखना आज की क्लास में, आज की क्लास में आगे आपको लेकर चलता हूं। आज की क्लास का सबसे पहला सवाल आपके सामने ये रहा, इसको देखेंगे। हाँ, <clears throat> कह रहे हैं आपका गला खराब है क्या? हाँ जी यार, मेरा गला थोड़ा खराब है, ठीक है, तो धीरे धीरे से ही बोलूंगा, गला थोड़ा सा मेरा ज्यादा ही खराब है आज। चलिए इसको देखेंगे, इसमें कैसे कह रहा है। हाँ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है। इसको देखेंगे, इस सवाल में ये क्या कह रहा है, इसको आप यहां पर ध्यान से समझेंगे, इसका उत्तर करेंगे। बताओ, एक बात मुझे आपसे और भी डिस्कस करनी है, है ना, कि हम आगे अपनी तैयारी को और किस तरह से लेकर चलेंगे, ये भी मैं आपको आज समझाने वाला हूं, और कैसे हम करेंगे इसके ऊपर भी मैं आज चर्चा करने वाला हूं। सबसे पहले इस सवाल पर आइए। दो व्यक्तियों की मासिक आय चार अनुपात पांच के अनुपात में है और उनका मासिक खर्च सात अनुपात नौ के अनुपात में है। तो आपको यहां पर इनकी मासिक आय का रेशो दे रखा है।
और इनको मासिक खर्च का भी रेशो दे रखा है। और आपको यह कहा है कि यदि प्रत्येक व्यक्ति पचास रुपए प्रति माह बचाता है तो उसकी मासिक आय कितनी है, इनकम कितनी है, आपको इनकम बतानी है। आपको यहां पर आय दे रखी है फोर रेशो फाइव और आपको यहां पर खर्च दे रखा है सेवन रेशो नाइन। और आपको इसने कहा है कि यदि प्रत्येक व्यक्ति पचास रुपए प्रति माह बचाता है, यदि प्रत्येक व्यक्ति पचास रुपए प्रति माह बचाता है तो उनकी आय कितनी है, आपको उनकी आय बतानी है। ये देखेंगे आप, देखना बहुत ध्यान से। जब कभी भी ऐसा सवाल हो तो आपको यहां पर अंतर देखना होता है कि अंतर क्या है। जैसे सात और चार का अंतर क्या है तीन, नौ और पांच का अंतर क्या है चार। ये तो अंतर बराबर नहीं है। अगर अंतर बराबर नहीं है तो अंतर बराबर करेंगे। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि दोनों की बचत बराबर है, दोनों प्रत्येक माह पचास रुपए बचा रहे हैं, दोनों की बचत क्या है, बराबर है। तो आप इसके अंतर से नीचे वाले से ऊपर गुना और ऊपर वाले से नीचे गुना, चार दूनी आठ और दस, सात और नौ, अब अंतर क्या है एक। एक किसके बराबर है पचास रुपए के, तो आठ किसके बराबर है चार सौ के, और दस किसके बराबर है पांच सौ के। तो ऑप्शन डी क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। ऑप्शन डी क्या है, परम सत्य है। सबको क्लियर? बताओ ऑप्शन डी क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। ऑप्शन डी क्या है, परम सत्य है। सबको क्लियर? बताओ, सबको ये बात आ गई समझ? कोई दिक्कत कोई समस्या तो नहीं है? चलिए इस पर आएंगे। बारह आदमी या बीस लड़के एक काम को दस दिनों में पूरा कर सकते हैं, ठीक है। चार आदमी और चार लड़के चार दिनों में उसी काम का कितना भाग पूरा करेंगे, आपसे ये पूछा गया। चार आदमी और चार लड़के उसी काम के कितने भाग को पूरा करेंगे, आपसे ये पूछा गया। जल्दी से आप बताएंगे बढ़िया से। चलिए इसको देखेंगे, इसमें क्या कह रहा है कि बारह आदमी किसी काम को दस दिनों में पूरा कर सकते हैं और बीस लड़के उसी काम को दस दिनों में पूरा कर सकते हैं, ठीक है। तो आपसे कहा गया कि चार आदमी और चार लड़के चार दिनों में उसी काम का कितना भाग पूरा करेंगे, ये आपसे पूछा गया। कौन सा सवाल है ये? एमडीएच मसाले का सवाल है, है कि नहीं? एमडीएच मसाले का सवाल है। आप दस से दस काटेंगे, आप इसको काटेंगे, चार पानी बीस, चार तिया बारह, तो एम और बी का रेशो क्या होगा? फाइव रेशो थ्री होगा।
एम और बी का रेशो क्या होगा? फाइव रेशो थ्री होगा। अगर मैं टोटल काम पूछूं तो क्या है? बारह गुना में पांच गुना में दस, तो छह सौ है। अगर मैं यहां पर देखता हूं कि चार आदमी और चार लड़के चार दिन तक काम करते हैं, चार आदमी और चार लड़के चार दिनों तक काम करते हैं, तो चार पांच बीस, चार तिया बारह, तो बत्तीस हो गया। बत्तीस गुना में चार हो गया और भाग करेंगे 600 से, तो आपके पास ये कटेगा चार पर, चार एकम चार, चार पांच बीस और जीरो, दो पर काटेंगे तो पचहत्तर और सोलह, सोलह बटे पचहत्तर, ऑप्शन ए। ए क्या है? बिल्कुल सही उत्तर है। ए क्या है? परम सत्य है। Option A is the right answer. Option A क्या है? बिल्कुल सही उत्तर है। Option A is the right answer. सबको क्लियर है ये बात? किसी भी काम के कितने भाग को पूरा करेंगे, इसका मतलब क्या होता है कि जितना काम आपने कर दिया उसको ऊपर लिखा, और जितना काम आपको करना है जो टोटल है उसको नीचे लिखा, तब जाकर आपके पास आ गया सोलह बटे पचहत्तर। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> दो संख्याओं का आपको रेशो दे रखा है, अनुपात दे रखा है, आपको यहां पर रेशो दे रखा है। The ratio of two numbers is four ratio five, और हमें यहां पर इसका एचसीएफ दे रखा है, ये तीन है। हमसे इसका एलसीएम पूछा है कि एलसीएम क्या होगा। हमसे इसका एलसीएम पूछा है कि एलसीएम क्या होगा, ये आप बताएंगे। आपको दो संख्याओं का रेशो दे रखा है तो एलसीएम क्या होगा? रेशो गुना में एचसीएफ। आपके पास क्या आ गया? साठ आ गया, तो साठ मतलब ऑप्शन बी आ गया। तो ऑप्शन बी क्या है? बिल्कुल सही उत्तर है। ऑप्शन बी क्या है? परम सत्य है। सबको क्लियर है ये बात? चलिए आगे बढ़ते हैं। एक कार चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक निश्चित दूरी को तीन घंटे में तय कर सकती है। ठीक है, यदि इसकी चाल को सत्ताईस किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दिया जाता है तो कार द्वारा इसी दूरी को तय करने में कितना समय लगेगा, आपको यह समय बताना है। एक कार, आपको ये कार के बारे में बताया गया है कि एक कार चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक निश्चित दूरी को तीन घंटे में तय करती है। ठीक है, यदि इसकी चाल को सत्ताईस किलोमीटर प्रति घंटे की गति से बढ़ा दिया जाता है तो कार द्वारा इसी दूरी को तय करने में कितना समय लगेगा, आपको यह समय बताना है। जल्दी से आप बताओ।
कह रहे सर सीएचएसएल का क्लास नहीं करवाएंगे? बिल्कुल करवाएंगे। आज रात को 9 बजे आपके SSC chsl के क्वेश्चन डिस्कस होंगे। आज रात को 9 बजे SSC chsl के क्वेश्चन ही डिस्कस होंगे, ठीक है। इस पर आइए, इसमें किसने क्या कहा, पहले चाल क्या थी 54, और अब चाल क्या हो गई 27 से बढ़ गई, तो 54 और 27, 7 और 4 11, 1 कैरी, 5 और 1 6 और 2 8, 81 हो गया। ये क्या है, चाल है। तो आपके पास समय क्या होगा, आप समय बता देंगे। ये क्या है, चाल है। ये 9 पर कट रहा है, 9 पर आप काटेंगे, 9 छह के चरंजा और निमी निमी इक्यासी, फिर 3 पर काटेंगे, 3 दूनी 6, 3 तिया 9, तो समय का रेशो क्या है, थ्री रेशो टू है। समय का रेशो क्या है, थ्री रेशो टू है। तो आपको यहां पर आपने देखा है ना कि 54 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से ये 3 के हिसाब से 3 घंटे में इसको कवर कर सकता है, ठीक है। तो इसने पूछा अगर, अ, कार द्वारा इसी दूरी को तय करने में कितना समय लगेगा, तो 2 का मान आप बता देंगे, 2 घंटे हो जाएगा। 2 घंटे मतलब ऑप्शन सी। ऑप्शन सी क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। ऑप्शन सी क्या है, परम सत्य है। सबको ये बात क्लियर हुई है कि नहीं? पहले चाल क्या थी, 54 थी, आपने चाल को बढ़ा दिया 81 हो गई। रेशो क्या है, टू रेशो थ्री। चाल और समय का रेशो उल्टा होता है, तो समय का रेशो क्या है, तीन अनुपात दो। पहले समय कितना लगता था, 3, अब कितना लगेगा, 2। तो 2 किसके बराबर है, ऑप्शन सी। ऑप्शन सी क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। ऑप्शन सी क्या है, परम सत्य है। इस पर आएंगे। यदि आपके पास 3 संख्याएं हैं, ठीक है, 1 3 7 के अनुपात में है, यदि आपके पास 3 संख्याएं हैं और ये 1 3 7 के अनुपात में है और इनका लघुत्तम समावर्त्य यानी कि एलसीएम 336 है, तो इनका एचसीएफ क्या होगा, आपको इनका एचसीएफ बताना है। जल्दी से आप बताएंगे। हम्म, इनका एचसीएफ क्या होगा, आपको इनका एचसीएफ बताना है। ध्यान से देखना, जब कभी भी हम एलसीएम की बात करते हैं तो एलसीएम क्या होता है, एलसीएम होता है एचसीएफ गुना में, है ना, नंबर रेशो मल्टीप्लाई रेशो, है ना, जो भी आपको रेशो दे रखा होता है उसको आप मल्टीप्लाई कर देते हैं और एलसीएम आ जाता है। एक बात ध्यान रखना, जब कभी भी ये 3 संख्याओं का अनुपात होगा, जब कभी भी, तो इसमें ये संख्याएं आपस में को प्राइम होनी चाहिए। आपस में को प्राइम का मतलब क्या है कि इनमें ये से कोई भी दो संख्या एक संख्या से नहीं कटनी चाहिए, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। तो इसको हमने देखा, एचसीएफ हम, हमें बताना है।
और रेशो क्या है, एक गुना में तीन गुना में सात बराबर तीन सौ छत्तीस है। तो आप इसको यहां पर काटेंगे, तीन से काटेंगे, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, सात से काटेंगे, सात एकम सात, सात छह के बयालीस, तो सोलह आ गया। सोलह क्या है, एचसीएफ है। तो एचसीएफ क्या है, सोलह है। ऑप्शन ए, ऑप्शन ए क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। ऑप्शन ए क्या है, परम सत्य है। सबको ये बात क्लियर हुई। तो इस तरह से ये सवाल आपके एग्जाम में आते हैं, है ना, और इस तरह से आपके एग्जाम में ये सवाल लगातार पूछे जाते हैं। इस पर आएंगे। एक अर्ध गोले का व्यास बयालीस सेंटीमीटर है, ठीक है, इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करें। इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करें। जल्दी से आप देखेंगे। देखिए आपको यह पता है कि एक अर्ध गोला कैसा दिखता है, इस तरह से दिखता है। ये एक अर्ध गोला है, ये एक हेमिस्फीयर है। हेमिस्फीयर में आपको ये भी ध्यान देना है कि ये इसका रेडियस है, है कि नहीं है। इसमें आप देखेंगे एक होता है curve surface area. Curve surface area क्या है, टू पाई आर स्क्वायर, और टोटल सरफेस एरिया क्या है, थ्री पाई आर स्क्वायर. ऐसा क्यों होता है? क्योंकि आपके यहां पर जो टोटल सरफेस एरिया होता है उसमें यह सर्कल का एरिया जुड़ जाता है, ऊपर वाले का। नीचे वाले का क्या है, ये हेमिस्फीयर है, फोर पाई आर स्क्वायर एक स्फीयर का एरिया है, उसका आधा क्या होगा, टू पाई आर स्क्वायर. तो टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, थ्री पाई आर स्क्वायर. तो हमने यहां पर देखा, अब हमसे इसका पूछा है कि ये क्या है, तो दो गुना में बाईस बटे सात गुना में इक्कीस गुना में इक्कीस। इक्कीस कैसे? क्योंकि ये रेडियस नहीं है, ये डायमीटर है, ये व्यास है। व्यास का आधा क्या होगा, रेडियस होगा। तो रेडियस क्या हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। सात या इक्कीस, तीन पर कट गया। इसको देखेंगे आप तो यहां पर ये क्या होगा, चौवालीस, और ये क्या होगा, तिरसठ। तो चार तिया बारह, एक कैरी, चार छह चौबीस और एक पच्चीस, दो पांच दो दो सात सात दो, सत्ताईस सौ बहत्तर आ गया। ऑप्शन सी, ऑप्शन सी क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। किसी भी और ऑप्शन में सत्ताईस सौ बहत्तर है ही नहीं, ठीक है, तो इसलिए ऑप्शन सी क्या हो गया, बिल्कुल सही हो गया। अगर दो ऑप्शन में सत्ताईस सौ बहत्तर हो जाता तो तो हमें टोटल सरफेस एरिया निकाल कर देखना पड़ता, पर अब तो जरूरत ही नहीं है। अब तो हमें देखते ही पता चल रहा है कि सत्ताईस सौ बहत्तर एक ही ऑप्शन में है और वो ऑप्शन सी है, तो वही सही उत्तर है। ऑप्शन सी क्या है, बिल्कुल सही आंसर है। इस पर आ जाएंगे, इसमें क्या कह रहा है, इसको ध्यान से देखेंगे। चलिए इसको देखेंगे। <clears throat> यहां पर एक बात बहुत बार सुनने को आती है कि 11 का मल्टीपल देख लेंगे। 11 का मल्टीपल देखकर आप कर सकते हैं, मुझे कोई दिक्कत है नहीं, पर 11 का मल्टीपल हर बार लगे ये सही नहीं है, क्योंकि कई बार दो ऑप्शन 11 के मल्टीपल दे देता है, कई बार दो ऑप्शन 11 के मल्टीपल दे देता है, तो वहां पर चक्कर पड़ जाता है। ठीक है, इस पर आएंगे। इसको देखो, इसने क्या कहा है, साइन 45, साइन 45 क्या है, वन अपॉन रूट टू है। कोस सिक्सटी, कोस सिक्सटी क्या है, वन अपॉन टू है। टेन फोर्टी फाइव वन है और कोट फोर्टी फाइव भी क्या है, वन है। देखो एक बात ध्यान रखना कि बहुत बार आपके पेपर में सीधा वैल्यू पुटिंग से ही क्वेश्चन आ जाते हैं, सीधा सीधा कि भाई वैल्यू पुट करो और आंसर बताओ, सीधा वैल्यू पुटिंग से क्वेश्चन आ जाते हैं। जैसे आपने देखा साइन 45 तो एक बटे रूट दो की पावर चार प्लस में एक बटे दो की पावर चार प्लस में एक प्लस में एक, यही होगा। बताओ यहां तक क्लियर है, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए थी। अगर आपको वैल्यू याद है तो कोई दिक्कत नहीं है, पर अगर वैल्यू याद नहीं है तो दिक्कत ही दिक्कत है। तो इसलिए इनकी वैल्यू को याद जरूर कर लें ताकि आप ऐसे सवालों के जवाब जल्दी से दे सकें, है कि नहीं। इसको देखेंगे तो एक बटे चार, एक बटे सोलह प्लस में दो, यही होगा, है ना। एक बटे चार, एक बटे सोलह प्लस में दो, यही होगा। सोलह नीचे आ जाएगा, चार यहां आ जाएगा, यहां एक आ जाएगा, यहां बत्तीस आ जाएगा। इसको जोड़ेंगे आप तो सैंतीस बटे सोलह हो जाएगा। ऑप्शन बी, ऑप्शन बी क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। ऑप्शन बी क्या है, परम सत्य है। Option B is the right answer. Option B क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। इस पर आएंगे। एक वर्ष में व्यक्तियों की संख्या 20% बढ़कर 30,942 हो गई। एक वर्ष में व्यक्तियों की संख्या 20% बढ़कर 30,942 हो गई। एक वर्ष पहले मूल रूप से जनसंख्या कितनी थी? एक वर्ष पहले मूल रूप से जनसंख्या कितनी थी, आपको यह बताना है। जल्दी से आप बताएंगे। इस सवाल को देखेंगे, इसमें कैसे आप कर सकते हैं, है ना। इसको देखेंगे, इसमें कैसे कह रहा है, इसको देखना। देखिए 20% बढ़ने का मतलब क्या है, एक बटे पांच है, तो ये पांच से छह हो रही है। अगर ये पांच से छह हो रही है तो ये किसके बराबर है, तीस नौ सौ बयालीस के बराबर है। तो आप तीस नौ सौ बयालीस को छह से भाग कर देंगे और गुना कर देंगे पांच से, क्योंकि पहले तो पांच थी, ठीक है नहीं, पहले पांच थी, तो आप इसको छह से भाग करेंगे, पांच के तीस, छह कम छह, पीछे क्या बचेगा आपके पास, चौंतीस बचेगा, पांच के तीस, सात के बयालीस। अगर आप इसको पांच से गुना करेंगे तो इकाई अंक पांच हो जाएगा, ठीक है। अब आप इक्यावन सौ सत्तावन को पांच से गुना करना, सात पानी पैंतीस, तीन कैरी, पांच पाँच पच्चीस और तीन अट्ठाईस, दो कैरी, पांच और दो सात, सत्तावन सौ पचासी, सॉरी पांच पांच पच्चीस, तो पच्चीस सात सौ पचासी, ऑप्शन बी। ऑप्शन बी क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। ऑप्शन बी क्या है, परम सत्य है। सबको क्लियर? पच्चीस सात सौ पचासी ऑप्शन बी। ऑप्शन बी क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। ऑप्शन बी क्या है, परम सत्य है। सबको ये बात क्लियर हुई। चलिए और आगे बढ़ते हैं, इसको देखना। दो ट्रेनें <clears throat> सुबह सात बजे दिल्ली और पटना, सॉरी दिल्ली और पुणे से क्रमशः 85 किलोमीटर पर आवर और 67 किलोमीटर पर आवर की चाल से एक दूसरे की ओर चलना आरंभ करती हैं, ठीक है। यदि वे दोनों क्रमशः साढ़े तीन बजे क्रॉस करती हैं तो दोनों स्टेशनों के बीच की दूरी क्या है? आपको दोनों स्टेशनों के बीच की दूरी बतानी है, ध्यान से आप बताएंगे। दो ट्रेनें, दो ट्रेन है हमारे पास, ये सुबह सात बजे दिल्ली से पुणे, है ना, दिल्ली और पुणे दो ट्रेन सुबह सात बजे चलना शुरू करती हैं। इसको आप देखेंगे ये ट्रेन दिल्ली से निकल रही है और ये ट्रेन पुणे से निकल रही है। इस ट्रेन की चाल क्या है, 85 है, और इस ट्रेन की चाल क्या है, 67 है, ठीक है। और ये दोनों एक दूसरे की ओर चलना शुरू करती हैं। एक दूसरे की ओर का मतलब क्या है कि दोनों विपरीत दिशाओं में चलना शुरू करती हैं, अपोजिट डायरेक्शन में चलना शुरू करती हैं, ठीक है। यदि वे दोनों साढ़े तीन बजे एक दूसरे को क्रॉस करती हैं, साढ़े तीन बजे, ठीक है, तो आप यहां पर देखेंगे कि भाई ये चली थी सुबह सात बजे और साढ़े तीन बजे ये क्रॉस कर रही हैं। इसका मतलब क्या है, इनको कितने घंटे हो गए ये देखो आप, सात से आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, एक, दो, तीन, साढ़े आठ घंटे हो गए इनको। इनको कितने घंटे हो गए, साढ़े आठ घंटे। सात और पांच बारह, पांच घंटे तो ये हो गए और साढ़े तीन ये, तो साढ़े आठ घंटे हो गए। हुए कि नहीं हुए, है ना। सात और पांच बारह और साढ़े तीन और, तो साढ़े आठ घंटे हो गए। तो अगर ये आप देखेंगे तो टोटल समय क्या हो गया, सत्रह बटे दो घंटे हो गए। अगर ये विपरीत चल रही है तो चाल जुड़ेगी, सात और पांच बारह, एक कैरी, है ना, सात और आठ पंद्रह, तो इनको गुना करेंगे सत्रह बटे दो से, दो से इसको काटेंगे ये सात और छह पर जाएगा। इकाई अंक क्या है? दो है, और इकाई अंक दो सिर्फ इसी में है, तो ऑप्शन सी क्या है? बिल्कुल सही उत्तर है। ऑप्शन सी क्या है? परम सत्य है। Option C is the right answer. Option C क्या है? बिल्कुल सही उत्तर है। सबको ये बात समझ आ गई? बताओ। हम्म, कह रहे हैं सर थोड़ा थोड़ा इंग्लिश में भी बोलिए, ध्यान से देखिए आप। Two train are starts from Delhi and Pune, और ये एक दूसरे की तरफ टुवर्ड्स ईच अदर, एक दूसरे की तरफ चलना आरंभ करती हैं, टुवर्ड्स ईच अदर, ऐसे कह रहा है। चलिए इसको देखते हैं, इसमें क्या कह रहा है, इसको ध्यान से देखते हैं। इस सवाल का उत्तर आप देंगे, आप करिए उस इसका उत्तर। हाँ यार, मैं तो इसी बात का आज मैं हल करूंगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा आज आप। देखिए बहुत सारे बच्चे मुझे अब ये थोड़ा थोड़ा, भाई मेरे पढ़ाने का तरीका ही ऐसा है कि आपको टफ सवाल भी आसान लगेगा, ये मेरे पढ़ाने का तरीका है। आप अगर कल रात को दिल्ली पुलिस वाली क्लास भी देखेंगे ना, तो दिल्ली पुलिस में भी आपको बहुत सारे बेहतरीन क्वेश्चंस मिल जाएंगे, ठीक है, और वो सारे क्वेश्चन आप इजीली कर पा रहे हैं। मैं अब क्या करूं बताओ, ठीक है। आपको यहां पर यह देखने को मिलेगा कि भाई आप इन सवालों को आसानी से कर पा रहे हैं, ये सभी एक ही शिफ्ट के सवाल हैं। अगर उसने इतने ही आसान सवाल आपको लग रहे हैं तो आपका पेपर क्लियर होना चाहिए, फिर फिर दिक्कत कहां आ रही है? इसी समस्या को दूर करते हुए, ठीक है, हाँ, इसी समस्या को दूर करते हुए मैं एक कल से एक नई सीरीज शुरू कर रहा हूं सुबह वाली क्लास में, ध्यान से सुनिएगा। इसमें हम डेली 20 क्वेश्चन 20 कंसेप्ट डिस्कस करेंगे। 20 क्वेश्चन 20 कंसेप्ट, 20 क्वेश्चन होंगे, सभी एक ही शिफ्ट के होंगे, ठीक है भाई। बताओ, पहले मैं उसका थोड़ा सा कंसेप्ट बताऊंगा, फिर उसी बेस पर आपको क्वेश्चन दूंगा। बताओ ये सही है? इससे हो जाएगी तसल्ली? बताओ ये सही रहेगा? बताओ जल्दी से। हम्म, आप इसको बताएंगे क्या आप ये ये आपके लिए सही रहेगा? 20 क्वेश्चन 20 कंसेप्ट, पहले हल्का सा कंसेप्ट बताया, फिर उसी पर क्वेश्चन, फिर हल्का सा कंसेप्ट बताया, फिर उसी पर क्वेश्चन, ऐसे चलेंगे हम। बताओ ये सही है कि नहीं, बताइए। अगर आप इसके लिए सहमत हैं, ठीक है, तो हम फिर इसको शुरू करेंगे। बताओ बताओ, ये कर लें फिर कल से शुरू, ठीक है। अब पेपर बता दो कौन से लेकर आए, बताओ। हम यो पेपर लेकर आएंगे वो SSC CGL का लेकर आएंगे, SSC CGL का। SSC CGL जो दिसंबर 2022 में अभी क्वेश्चन हुए हैं उनको लेकर आएंगे, ठीक है। जो दिसंबर 2022 में अभी क्वेश्चन पेपर हुए हैं उनको लेकर आएंगे SSC CGL के, ठीक है भाई। ये सबके लिए सही रहेगा फिर बताओ, ठीक है, सबको सही है फिर फिर तो कोई नहीं कहेगा ऐसे कर दिया ऐसे कर दिया, भाई ये बात नहीं सुनूंगा मैं, ठीक है। बताओ ये ठीक है, ऐसे कर लें, हाँ बताओ हम्म, ऐसे गेम घुमा लें। SSC CGL दिसंबर 2022 के क्वेश्चन होंगे और मजे से आप और हम पढ़ेंगे। बताओ ऐसे सही रहेगा? चलो इसको देखते हैं। एक पुलिसकर्मी 150 मीटर की दूरी पर एक आग, एक चोर को देखता है, ठीक है, वह 5 मीटर पर सेकंड की चाल से भाग रहे, है ना, चोर का पीछा करना आरंभ करता है, ठीक है, और पुलिसकर्मी 7 मीटर पर सेकंड की चाल से दौड़ता है। देखो ध्यान से समझना, ये 5 मीटर पर सेकंड की चाल से दौड़ता है और ये 7 मीटर पर सेकंड की चाल से पीछा करता है। पुलिसकर्मी द्वारा पकड़े जाने के समय तक चोर द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात करें कि पुलिसकर्मी द्वारा पकड़े जाने तक चोर की दूरी क्या है, आपको ये बताना है। मुझे एक बात बताओ, दोनों एक ही दिशा में चल रहे हैं और दोनों का समय क्या है, बराबर है। आपको कैसे पता चला सर कि समय बराबर है? क्योंकि चोर भी भागा और पुलिस भी भागा। अब जब तक पुलिस चोर को नहीं पकड़ लेगी तब तक चोर भी भागेगा और पुलिस भी भागेगी, तो दूरी तो बर-, समय तो बराबर हुआ। अगर समय बराबर है तो स्पीड का रेशो ही डिस्टेंस का रेशो होगा। अगर समय बराबर है तो स्पीड का रेशो ही डिस्टेंस का रेशो होगा, सिंपल सी बात है। अब इसने हमसे पूछा चोर द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात करें, चोर द्वारा कि चोर ने कितनी दूरी तय की है। तो हमें यहां पर पता है कि ये अंतर कितना है, 2 का है। ये 2 किसके बराबर है, 150 मीटर के बराबर है। तो चोर ने तो ये दूरी तय की है 5 की, तो 5 किसके बराबर है, 150 बटे 2 गुना में 5, ये कितने पर कटेगा, 75 पर। तो ये कितना आएगा आपके पास, 375 आ जाएगा, ठीक है। 375 मतलब ऑप्शन ए, ए क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। ए क्या है, परम सत्य है। Option A is the right answer. सबको क्लियर? बताओ आगे चलते हैं, इसको देखना। क्या आप फ्री टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं, ये भी मुझे बताओ। क्या आप फ्री टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं? तो आपको क्लास के लास्ट में आज फ्री टेस्ट सीरीज भी दूंगा। क्या आप फ्री टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं, जल्दी से बताओ। हम्म, कह रहा सर अभिनंदन 6.0 लेना है, कोई ऑफर दे दीजिए। ऑफर ही चल रहा है यार, 620 रुपये इतना कम प्राइस कर रखा है हमने, और इससे ज्यादा कम क्या करें बताओ। हम्म, इसको देखेंगे।
इसको देखेंगे, इसमें क्या कह रहा है। इसने कहा छत्तीस सौ रुपए की जैकेट के लिए कितना भुगतान करेगा, पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट तो पचासी परसेंट, दस परसेंट का डिस्काउंट तो नब्बे परसेंट, ये कट गया और ये भी कट गया और ये कटा दो पर और ये कटा सत्रह पर और ये कटा अठारह पर। ठीक है भाई, यहां पर देखेंगे आप इकाई अंक क्या होगा, यहाँ यूनिट डिजिट क्या होगा, यूनिट डिजिट देख लेंगे, नौ सात तिरसठ तो तीन, आठ तिया चौबीस तो चार, यूनिट डिजिट चार होगा, यूनिट डिजिट चार यहीं पर है, ऑप्शन ए। तो ए क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है, ए क्या है, परम सत्य है। इस सवाल पर आओ, एक नाव आठ घंटे में धारा की दिशा में एक सौ चार किलोमीटर की दूरी तय कर सकती है। ठीक है, यदि धारा की चाल दो किलोमीटर पर आवर है तो ज्ञात कीजिए कि वह नाव धारा की विपरीत दिशा में तेरह किलोमीटर की दूरी कितने समय में तय करेगी। आपको ये बताना है, जल्दी से आप बताना। A boat can travel one zero four kilometre downstream in eight hours. ठीक है, if the speed of the stream is two kilometre per hour then find in what time will it will be able to cover thirteen kilometre upstream. आपको ये बताना है कि तेरह किलोमीटर अपस्ट्रीम को तय करने में ये कितना समय लेगा, जल्दी से आप बताएंगे। हम्म, जल्दी से आप इसका आंसर करेंगे, जल्दी से आप बताएंगे। चलिए बताएंगे। एक नाव धारा की दिशा में एक सौ चार किलोमीटर की दूरी, तो ये क्या होगा, नाव और धारा की चाल जुड़ेगी, जुड़ गई। और इसने कहा कि धारा की चाल, मतलब धारा की चाल दो किलोमीटर पर आवर है। ठीक है, तो आप मुझे यहां पर बताएं ये कितने पर कट रहा है, तेरह आठ एक सौ चार। और यहां पर आप नाव की चाल बताएं कितनी है, ग्यारह है। नाव धारा की विपरीत दिशा में अगर चलती है तो तेरह बटे नौ समय लेगी, बताओ लेगी कि नहीं लेगी, क्योंकि अगर नाव धारा की विपरीत दिशा में चलेगी तो चाल माइनस होगी। अगर हम चाल को माइनस करेंगे तो ग्यारह में से दो गया तो नौ आएगा, तो तेरह बटे नौ, तो एक सही चार बटे नौ होगा। ऑप्शन बी, ऑप्शन बी क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। ऑप्शन बी क्या है, परम सत्य है। सबको क्लियर। चलिए इस पर आए, हम्म, इसको देखेंगे। देखिए अभिनंदन सिक्स पॉइंट जीरो के बारे में आपको बता देता हूं।
अभिनंदन 6.0 आपको अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। इसको लेने के लिए आपको यहां पर, ठीक है, जाना होगा एसएससी में। एसएससी में स्टोर पर, स्टोर में आपको अभिनंदन 6.0 दिख जाएगा। यहां पर यह बैच आपको अवेलेबल है। इस बैच को आप 620 रुपए में ज्वाइन कर सकते हैं, यही इसका ऑफर प्राइस है। इसमें आज से सर, मतलब कल से सर्कल शुरू हुआ है। आज सर्कल की दूसरी क्लास होगी और शनिवार को 2 घंटे की क्लास होगी, रविवार को भी 2 घंटे की क्लास होगी। तो आप अगर अभी से ज्वाइन कर लेंगे तो आपको बहुत बेनिफिट रहेगा, मतलब मस्त तरीके से आप इसको समझ पाएंगे। तो आपको यही बता रहा हूं कि अभिनंदन 6.0 आप ले सकते हैं। कोड क्या लगेगा? वाई सेवन सिक्स वन लगेगा। वाई सेवन सिक्स वन कोड के साथ आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बैच आपको सफलता दिला देगा बढ़िया सी, ठीक है। मस्त बैच है, बहुत बढ़िया क्लासेस इसमें चल रही हैं। आप अगर एडवांस मैथ से डरते हैं तो ये बिल्कुल सही समय इससे जुड़ने का, क्योंकि इस महीने में एडवांस मैथ खत्म करवाएंगे हम। टू डी थ्री डी ये सब खत्म होगा। इस पर आओ, एक दुकानदार एक पाठ्य पुस्तक के 100 रुपए अंकित मूल्य पर 15% की छूट देता है। अनुरोध करने पर वह वस्तु के नए मूल्य पर 10% की अतिरिक्त छूट देता है। पहली छूट 15% की, फिर 10% की छूट और, तो 90 हो गया। ग्राहक को दी गई कुल छूट ज्ञात करें कि ग्राहक को दी गई कुल छूट क्या है। ये कट गया, ये भी कट गया। आप इसको देखेंगे नौ पाँच पैंतालीस, चार कैरी, आठ नौ बहत्तर और चार छिहत्तर, तो इतना आ गया आपके पास। तो इसमें से बहुत सारे विद्यार्थी कहेंगे कि उत्तर भी ऑप्शन डी हो जाएगा, आप में से कहेंगे ये, है ना, और कुछ लोग तो कह भी चुके होंगे कि उत्तर ऑप्शन डी होगा और यहीं पर गड़बड़ हो जाएगी। आपने देखा कि आप 100 रुपए के सामान को छिहत्तर रुपए पचास पैसे में बेच रहे हैं। अगर आप इसको छिहत्तर रुपए पचास पैसे में बेच रहे हैं तो आप डिस्काउंट दे रहे हैं तेईस रुपए पचास पैसे का। Option A, A is the right answer. इसने यहां पर छूट पूछा है, ना कि इसने विक्रय मूल्य पूछा है। ये तो सेलिंग प्राइस है और ये छूट है, तो 23.5 की क्या है, छूट है। ऑप्शन ए, ऑप्शन ए क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है। ऑप्शन ए क्या है, परम सत्य है। सबको ये बात क्लियर। चलिए इस पर आएंगे। ए एक काम को 10 दिनों में पूरा कर सकता है, जबकि ए और बी मिलकर इसे 2.5 दिन में पूरा कर सकते हैं, ठीक है। बी को अकेले इस काम को पूरा करने में कितने दिन का समय लगेगा, आपको ये बताना है। बी को अकेले इस काम को करने में कितने दिन का समय लगेगा, आपको ये बताना है। जल्दी से आप बताएंगे। एक बात और ध्यान दीजिए, आप में से अगर कोई भी फ्री मॉक टेस्ट लेना चाहता है, जो कि मैं कहूंगा आप सभी लो, ठीक है, मैं सबको कहूंगा कि भाई आप सभी फ्री मॉक टेस्ट लो। तो आप यहां पर इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, शो मोर करेंगे। शो मोर करते ही आपको यहां पर डाउनलोड अवर अड्डा 24/7 एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा। आपको यहां पर बता रहा हूं, बहुत ध्यान से आप सुनिए। आप इस, ये तो फ्री मॉक टेस्ट हैं, और भाई ऐसा नहीं है कि दो हैं, चार हैं, पांच हैं, चालीस हैं, चालीस चालीस फ्री मॉक टेस्ट हैं और प्रीवियस ईयर की फॉर्म में है, सारे प्रीवियस ईयर की फॉर्म में। तो आपको यहां पर बता दूं, आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं, इस वीडियो के नीचे आपके पास डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है, डाउनलोड अवर एप्लीकेशन। यहां से एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, एसएससी कैटेगरी में जाओ और वहां पर स्टोर पर जाना, SSC CGL पर, वहां पर टेस्ट सीरीज सेलेक्ट करना। अभी आपको दिखाऊंगा कि फ्री कैसे लेनी है। तब तक एप्लीकेशन डाउनलोड करो इस लिंक से, सभी सभी एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो जल्दी से। लिंक आपको उसी से डाउनलोड करना जो आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तभी आपको मिलेगी, ठीक है। यहां से डाउनलोड करो, बताओ किस किस ने डाउनलोड कर ली। यहां पर आपको कह रहा है कि ए किसी काम को दस दिन में और इसी तरह से ए और बी मिलकर पांच बटे दो दिन में, ठीक है। ए किसी काम को दस दिन में और ये पांच बटे दो दिन में, तो एलसीएम ये आ गया दस, तो यहां पर आया एक और यहां पर आपके पास आएगा चार। ये चार कैसे आएगा, इसको यहां पर ध्यान से देखना। यहां पर दस को आप भाग करोगे पांच बटे दो से, तो ये क्या होगा, दस गुना में दो बटे पांच, तो दो तो चार हो जाएगा, ये चार हो गया यहां पर। तो इसलिए हमने यहां पर देखा, अच्छा इंग्लिश में क्वेश्चन में थोड़ी सी मिस्टेक है, यहां पर ये दो सही एक बटे दो होगा, दो सही एक बटे दो होगा, तो ये चार आ गया। ए और बी मिलकर चार काम करते हैं और ए करता है एक काम, तो बी करता है तीन काम, टोटल काम था दस, तो अगर ये दस करेगा तो दस बटे तीन दिन लेगा। Option A, A is the right answer. A क्या है, परम सत्य है। जल्दी से बताओ ए क्या है, बिल्कुल सही उत्तर है, ए क्या है, परम सत्य है। जल्दी से बताओ किस किसने एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया है, जल्दी से आप बताएंगे। किस किस ने एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया है, जल्दी से यस लिखेंगे सभी, यस लिखकर बताएंगे कि सर हमने एप्लीकेशन डाउनलोड कर ली है। जो भी साथी ऑफलाइन देख रहे होंगे, ठीक है, वो भी एप्लीकेशन को उसी लिंक से डाउनलोड कर लीजिएगा, आपको भी फ्री टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, ठीक है। बढ़िया, ये हमारी तरफ से आपको तोहफा है।
चलिए, तो इसने यहां पर कहा कि एक अर्ध गोलाकार कटोरा जिसकी त्रिज्या 21 सेंटीमीटर है, तो इसकी रेडियस क्या है, 21 है, आइसक्रीम से भरा है और इसके आइसक्रीम का आपको रेशो, इसमें आपको यह बताना है कि आइसक्रीम का आयतन क्या है, आइसक्रीम का आयतन ज्ञात करें। आप बताएं, इसमें आपको बताना है कि आइसक्रीम का आयतन क्या है, आइसक्रीम का आयतन बताएं, ध्यान से बताएं। देखिए एक बार मैं आपको फिर से कह रहा हूं, हाँ ध्यान से आप सुनिए मेरी बात। जब तक आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट नहीं लगाएंगे तब तक आप सफलता प्राप्त नहीं कर पाएंगे। आपको वहां पर सिर्फ SSC CGL के ही नहीं, दूसरे मॉक टेस्ट भी फ्री अवेलेबल हैं, तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूं कि उसको डाउनलोड कर लो, बहुत जरूरी है। ठीक है, आप एप्लीकेशन को वहां से डाउनलोड करें, इसलिए आपको कह रहा हूं। ठीक है, नहीं तो बीच क्लास में आपको क्यों कहूंगा, आप आराम से उसको डाउनलोड कर लो। ठीक है, तो वहां पर आपको लिंक दिया हुआ है, उससे आप डाउनलोड कर लें। आइसक्रीम का आयतन क्या है, two by three pi r cube है, two by three pi r cube है। चलिए इस क्वेश्चन को आप घर से करके लेकर आना, इस क्वेश्चन को आप घर से करके लेकर आना। अभी फिर से आपको कह रहा हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है, वहां पर जाइए, आपको दिखा भी देता हूं कि लिंक कहां पर है। जैसे आप हमारी क्लास के नीचे आएंगे, जैसे आप हमारी क्लास के नीचे आएंगे, यहां पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप इसके जाएंगे, जैसी शो मोर करेंगे तो आपको यहां पर दिखेगा डाउनलोड our अड्डा 247 ऐप, इस पर क्लिक कर देंगे आप। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके यहां पर ऑप्शन आ जाएगा डाउनलोड का, इसको डाउनलोड करें एप्लीकेशन को। जैसे ही आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है, आपने एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया, तो आपको यहां पर जाना है एसएससी में, और उसमें आपको जाना है SSC CGL पर, स्टोर में। स्टोर में जाने के बाद आपको यहां पर जाना है टेस्ट सीरीज में। टेस्ट सीरीज में आप जाएंगे तो आपके पास ये रहे 40 free mock test, full test है ये, 40 मॉक टेस्ट है आपके पास। इसमें आप यहां पर क्लिक करेंगे और इसमें आप यहां पर कोड लगाएंगे, फ्री कोड मांगेगा, नीचे आपके आपको रेट दे रखा होगा 100 रुपए, आपको पे नहीं करना है। आपको नीचे दिखाएगा सी ऑफर्स, सी ऑफर्स पर आप क्लिक करना तो आपसे कोड डालने को कहेगा, आप कोड डालना, फ्री अप्लाई करना, अप्लाई करते ही आपको ये फ्री हो जाएगा। ठीक है भाई, अप्लाई करते ही आपको ये फ्री हो जाएगा। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो, ये फ्री मॉक टेस्ट आप वहां से ले लो, डेली एक एक मॉक टेस्ट आप लगाओ, फ्री मॉक टेस्ट दे रहा हूं आपको। ठीक है भाई, तो इसको जरूर कर लें, ठीक है। जिस जिसने कर लिया वो कमेंट बॉक्स में भी बताएं कि उसको मिल गई कि नहीं। जिसको नहीं मिलेंगे फिर हम उसको और रास्ता बताएंगे, सबको मिल जाएंगे। कई बार समझने में दिक्कत हो जाती है, तो अगर आपको समझने में कोई दिक्कत हुई तो मैं आपको फिर बता दूंगा। चालीस मॉक टेस्ट हैं आपके पास, इसको आज ही ले लो, ठीक है। लिमिटेड समय ऑफर है ये, ठीक है भाई, बताओ क्लियर। तो आज का सेशन यहीं तक था। आपको मुझे ये बताना है कि अगर आप SSC CGL के हमारे, ठीक है, किसी भी तरह के कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो आपके पास यहां पर ये सभी अवेलेबल है। अभी आपके पास रिपीटर्स प्लस में क्रैश कोर्स और विषम बैच चल रहा है, जिसमें विषम में तो मैं भी आपको पढ़ा रहा हूं और विषम में मेरी क्लासेस एडवांस मैथ की हो रही हैं। इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं आठ सौ अस्सी रुपए में। आज ही हमने एक वीडियो बैच लॉन्च किया है लक्ष्य के नाम से। वीडियो बैच भी आपको एसएससी अड्डा की एप्लीकेशन पर मिल जाएगा। ये बैच आपको साढ़े तीन सौ रुपए का ही पड़ेगा तकरीबन तरीके तकरीबन, और इसमें आपको कोड लगाना है वाई सेवन सिक्स वन। इस कोड के साथ आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं और बेहतरीन अपनी तैयारी कर सकते हैं। मुझे जो सबसे सही इनका लगता है वो ये है एसएससी महापैक। एसएससी महापैक अच्छा क्यों लगता है? क्योंकि इसमें डबल वैलिडिटी ऑफर आया हुआ है। इसमें इनका क्या सीन है कि भाई आपको ये छब्बीस सौ चालीस रुपए में मिल जाएगा, छब्बीस सौ चालीस में। पर इसमें क्या रहेगा कि आपको अगले दो साल तक कोई भी पेपर आए वो पेपर की क्लासेस, कोई भी आपकी टेस्ट सीरीज आए वो टेस्ट सीरीज, कोई भी ई बुक्स आए वो ई बुक्स, चाहे वो आपका दिल्ली पुलिस का पेपर हो, कितने भी बैच आए सारे मिलेंगे इसमें, ठीक है। कितने भी आपके नए नए बैच आते हैं सब इसमें मिलते चले जाएंगे। और उसी के साथ साथ है ना सीजीएल, सीपीओ, सीएचएसएल सब कुछ इसमें मिलेगा, जीडी वगैरह भी इसमें आपको मिल जाएगा। तो यही आपके सामने ऑप्शन अवेलेबल है। तो अभिनंदन सिक्स पॉइंट जीरो के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया है। कल से क्लास कैसे होगी मैंने आपको ये भी बता दिया है। कह रहे सर रेशो की क्लास कहां से मिलेगी टॉपिक वाइज? रेशो की क्लास आप सर्च कर लीजिए, रेशो बाय अभिनंदन सर, आपको क्लास मिल जाएगी और आप पढ़कर देखिए, आपको मजा आ जाएगा, ठीक है भाई, ये मेरा वादा है आपसे। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत। ऑफलाइन कमेंट जरूर करिएगा सेशन कैसा लगा। मिलते हैं रात को नौ बजे, ठीक है भाई, इसी के साथ।